Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम करने वाले हैं आपकी poem my mother at sixty six by Kamala Das. इस पोएम में पोएट बात कर रही है अबाउट फियर ऑफ सेपरेशन अपनी मदर से, जो वो बचपन में भी एक बार एक्सपीरियंस कर चुकी हैं, ये उनका डर था, और अब जब शी इज ग्रोन अप, जब वो बड़ी हो गई हैं, तब भी उनको यही फियर जो है वो एक्सपीरियंस हुआ। तो पोएट इसमें बताती हैं कि किस तरीके से जब वो ड्राइव कर रही थी अपने पेरेंट्स के होम से टू कोचिन, उनके साथ उनकी मदर बैठी थी कार में, एंड जब वो अपनी मदर को नोटिस करती हैं तो उन्हें इस बात का रियलाइजेशन होता है कि जैसे जैसे वो बड़ी हो गई हैं, उनकी मदर जो है वो भी एज होती जा रही हैं, वो भी ओल्ड होती जा रही हैं, एंड कहीं ना कहीं उन्होंने अपनी मदर के साथ काफ़ी कम टाइम स्पेंड किया है। तो इसीलिए उन्हें इस बात का रियलाइजेशन और गिल्ट दोनों होती है कि नेक्स्ट टाइम जब वो अपने घर वापस आएंगी, क्या उनकी मदर उनके साथ होंगी या नहीं होंगी। तो ये जो फियर ऑफ सेपरेशन है फ्रॉम हर मदर, इसको वो यहाँ पे एक्सप्रेस कर रही हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसकी line by line summary and साथ साथ हम देखेंगे कुछ difficult word meanings. Let's have a look. तो पोएम शुरू होती है, driving from my parents home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. Doze, open mouth, her face ashen like that of a corpse and realized with pain. यानी यहाँ पे पोएट शुरू करती हैं बताना कि लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग जब वो अपने पेरेंट्स के घर से कोचिन ड्राइव कर रही थी, उनके साथ उनकी मदर बैठी थी, एंड जब वो उन्हें नोटिस करती हैं तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स वो यूज़ करती हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि फर्स्ट डिस्क्रिप्शन है ऑफ अ मदर जो वो इस पोएम में बताती हैं। तो क्या क्या वर्ड्स यूज़ किया उन्होंने? डोज। डोज का मतलब क्या होता है? स्लीपिंग, यानी उनकी जो मदर उनके साइड में बैठी थी पैसेंजर सीट पे, she was sleeping. Second यहाँ पे यूज किया उन्होंने वर्ड का एशन लाइक। एशन लाइक मतलब हुआ पेल। अब यूजुअली जब कोई बीमार होता है, कोई सिक होता है, तो जो उसका स्किन कलर है या तो जो है वो पेल हो जाता है, उसका जो फेस है वो पेल कलर का हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे जो एशन लाइक वर्ड है वो यहाँ पे यूज किया है। एंड थर्ड यहाँ पे यूज किया है कॉर्प्स। कॉर्प्स यानी कि डेड बॉडी। अब क्योंकि उनकी मदर बहुत ही आराम से बिना किसी मोशन के बैठी थी, एज इन वो बिल्कुल भी हिल नहीं रही थी, चुपचाप उनका जो मुंह था वो खुला था, वो सो रही थी, तो ऐसा अपीयर हो रहा था दैट वो लाइफलेस है, लाइक उनमें लाइफ नहीं है, she is like a dead body. ये जो है वो यहाँ पे एक्सपीरियंस करती है, ये जो उनका फर्स्ट डिस्क्रिप्शन है अपनी मदर का वो यहाँ पे डिस्क्राइब करती है। अब देखते हैं इसके बाद वो क्या कहती हैं। तो पोएट कंटिन्यू करती हैं, and realized with pain that she thought away and looked but soon put that thought away and looked out at young trees sprinting, the merry children spilling, Out of their homes. तो यहाँ पे क्या कह रही हैं पोएट कि जैसे ही वो फर्स्ट टाइम अपनी मदर को नोटिस करती हैं, जो डिस्क्रिप्शन उन्होंने दिया है, उसके बाद फटाफट से उनके दिमाग में ये जो थॉट है, ये जो फियर है, वो वापस आना शुरू कर देता है। कौन सा फियर? फियर ऑफ सेपरेशन। क्यों? क्योंकि उन्हें पता चलता है कि उनकी मदर जो है वो काफ़ी एजड हो गई हैं, इसीलिए तो ये जो फियर ऑफ सेपरेशन जैसे ही उनके दिमाग में आने लगता है, वैसे ही वो क्या करती हैं, अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करती हैं। ये जो पेन उन्हें रियलाइज होता है कि मैंने ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं किया अपनी मदर के साथ और शायद मुझे ये मौका भी ना मिले कभी आगे, इससे अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए वो विंडो से बाहर देखती हैं। अब विंडो के बाहर जो इमेजरी है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसका मतलब भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे वो कहती हैं मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग। अब सबसे पहली बात, मैरी मतलब क्या हुआ? खुश, ठीक है। चिल्ड्रन स्पिलिंग मतलब चिल्ड्रन प्लेइंग। तो यहाँ पे वो क्या कहती हैं, जैसे ही वो बाहर देखती हैं, वो देखती हैं जो बच्चे हैं वो बहुत खुश हैं और वो बाहर खेल रहे हैं। एंड सेकेंड जो वो यहाँ पे यूज़ करती है वो है ट्रीज स्प्रिंटिंग। स्प्रिंटिंग का मतलब क्या हुआ? देखो, जब एक तरीके से शॉर्ट रेस होती है, जब आप किसी फास्ट मूविंग व्हीकल में होते हो, जब आप जा रहे होते हो, गाड़ी में बैठे होते हो, तो ऐसा लगता है ना कि ट्रीज के साथ हमारी रेस है और वो बहुत जल्दी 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 छूटते जाते हैं पीछे, तो वही यहाँ पे कह रही हैं। तो पोएट यहाँ पे इन दो इमेजरीज को क्यों यूज़ कर रही हैं? क्योंकि यहाँ पे ये जो फर्स्ट इमेजरी है मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग, ये एक कॉन्ट्रास्ट दिखा रही है उनकी मदर में और बच्चों में। अब देखो, एक तरफ तो उन्होंने अपनी मदर को डिस्क्राइब किया है, वो कितनी लाइफलेस लग रही हैं, है ना, she is sleeping, वो लाइफलेस लग रही हैं, जो उनका फेस है वो पेल लग रहा है। लेकिन जो बच्चे हैं, बच्चे क्या होते हैं, फुल ऑफ लाइफ होते हैं, फुल ऑफ एनर्जी होते हैं। किस तरीके से ये जो बच्चे हैं एब्सोल्युटली ऑपोजिट हैं उनकी मदर से। एंड जब ये इन्हें देखती हैं तो इन्हें ये बात रियलाइज होती है कि कितना डिफरेंस है। एक तरफ उनकी मदर हैं जो बहुत लाइफलेस हैं और दूसरी तरफ ये जो बच्चे हैं ये खुश हैं, ये खेल रहे हैं, ये यूथ, फुल ऑफ यूथ है, फुल ऑफ एनर्जी है। एंड सेकेंड जो इन्होंने यूज़ किया है इमेज ऑफ ट्रीज स्प्रिंटिंग, यहाँ पे उन्होंने इसीलिए यूज़ किया है क्योंकि ये यहाँ पे सिग्निफाई कर रहा है किस तरीके से टाइम बहुत जल्दी जल्दी पीछे या आगे जो है वो बढ़ता जा रहा है। कैसे? जैसे उनको ये बात रियलाइज हुई कि जो उनकी मदर है वो काफ़ी ओल्ड हो गई हैं, तो टाइम जो है वो कैसे जल्दी जल्दी भागता जा रहा है। सिमिलरली जैसे ये ट्रीज जो है ऐसा लग रहा है कि उनकी जो कार है उसके साथ रेस में है। तो यहाँ पे इसीलिए ये जो टू इमेजरीज हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पोएट ने यहाँ पे यूज करी है। नेक्स्ट देखते हैं पोएट क्या कहती है। सो पोएट कंटिन्यू करती है, but after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her. One, Pale as a late winter's moon and felt that old familiar ache, my childhood fear. तो क्या कहती है यहाँ पे पोएट? पोएट कहती हैं कि जब वो एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक पे हैं और उनकी मदर उनसे कुछ यार्ड्स अवे हैं, कुछ दूरी पे हैं, एंड अब जब वो उन्हें नोटिस करती हैं तो किस तरीके से डिस्क्राइब करती हैं उनको? वॉर्न। वॉर्न मतलब कलरलेस। क्यों? क्योंकि उनकी जो स्किन है वो कलरलेस लग रही है। मैंने बताया था ना, पेल टाइप्स लग रही है, बीमार सिक टाइप्स लग रही है, राइट। एंड नेक्स्ट वो कहती हैं pale as a late winters moon. अब विंटर में आपने कभी अगर मून को देखा होगा, पहली बात तो देखना मुश्किल है क्योंकि बाहर काफ़ी फॉग होती है, एंड अगर आप कभी उसको देखोगे तो क्या लगेगा, उसकी कंप्लीट जो ब्राइटनेस है वो नहीं नजर आएगी। क्यों? क्योंकि वो कम हो जाती है उसकी ग्लो, क्योंकि उसके आगे फॉग होती है, राइट। इसीलिए या सिमिलरली ये जब अपनी मदर की बात कर रही हैं तो ये जो इनका फेस है, उनकी मदर का जो फेस है, क्योंकि अब वो ओल्ड हो गई हैं, इसीलिए it has lost its glow. कभी वो इतना यूथफुल होता होगा, कभी वो इतना ग्लोइंग होता होगा, जस्ट लाइक जो समर्स है उसमें जो मून है बहुत ग्लोइंग होता है, है ना। सिमिलरली जो उनकी मदर हैं वो भी अपनी, अ, यूथ में बहुत ज़्यादा ग्लोइंग फेस होता होगा उनका, लेकिन अब क्योंकि वो एज्ड हो गई हैं इसीलिए उनकी जो फेस है उसकी ग्लो कहीं ना कहीं चली गई है, ठीक है। इसीलिए उन्होंने यहाँ पे उसे कंपेयर किया है, उन्हें कंपेयर किया है विद लेट विंटर्स मून। तो यहाँ पे वो इसीलिए कह रही हैं कि अब उनको एक फेमिलियर एक जो है वो फील हुई, एंड ये एक उन्हें चाइल्डहुड में भी फील हुई थी, इसीलिए वो फेमिलियर है। क्या फेमिलियर एक है? फेमिलियर एक यही है कि fear of separation from her mother. बचपन में जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, उनको अपनी मदर के साथ ही रहना होता है, एंड उनकी मदर अगर उनसे कुछ दूर चली जाती है कुछ दिन के लिए भी या कुछ टाइम के लिए भी, तो उनको क्या लगता है कि उनकी मदर कहाँ गई, है ना। वो एक फेमिलियर एक जो है कि मदर से सेपरेशन है, ये वो अब फील करती हैं। अब क्यों फील कर रही हैं वो? क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि मैं तो कहीं और जा रही हूँ, मेरी मदर यहाँ पे है, कहीं ऐसा नहीं होगा कि मैं इनसे दोबारा मिल पाऊँ या ना मिल पाऊँ। तो ये एक डायलमा है, प्लस उसके साथ साथ ये जो फेमिलियर एक है, ठीक है, ये जो डर है, फियर ऑफ सेपरेशन है, वो यहाँ पे वो एक्सपीरियंस कहती हैं। एंड अब इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है इनके पार्टिंग वर्ड्स, कि वो अपनी मदर को क्या कहती हैं और उसका मतलब क्या है। सो पोएट कंटिन्यू करती हैं, but all I said was see you soon amma, and all I did was smile and smile and smile. तो यहाँ पे ये जो पोएम है वो खत्म हो जाती है। तो यहाँ पे पोएट क्या कहती हैं कि क्योंकि वो बहुत ओवरवेल्म्ड होती है, यानी कि बहुत मिक्स्ड इमोशंस वो फील कर रही होती है, उन्हें कहीं ना कहीं रिग्रेट या गिल्ट भी होता है कि उन्होंने अपनी मदर के साथ ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड किया, रियलाइजेशन भी होता है कि उनकी मदर काफ़ी ओल्ड हो चुकी हैं, फियर ऑफ सेपरेशन भी होता है एक मन में, क्योंकि इन सब चीज़ों को वो फील कर रही होती है तो वो ज़्यादा कुछ कह नहीं पाती अपनी मदर से। वो सिर्फ यही बोलती हैं सी यू सून अम्मा। एंड यहाँ पे ये क्यों बोलती हैं, एक तो ये उनको फेयरवेल जो है वो बिड कर रही हैं, बाय कर रही हैं, एंड दूसरा ये एक अपनी तरफ से एफर्ट करती हैं। वो दिखाना नहीं चाहती अपनी मदर को कि वो क्या फील कर रही हैं, वो अपनी मदर को बहुत, अ, इस तरीके से शो करना चाहती है कि हाँ उनका पॉजिटिव एटीट्यूड है कि हाँ वो डेफिनेटली मिलेंगे, इसीलिए वो बोलती हैं यहाँ पे सी यू सून अम्मा। सो क्या करता है ये, represent her farewell and effort to leave her mother with optimism, कि जो उनकी मदर है वो ऑप्टिमिज्म जो है उनके दिमाग में रहे, वो पॉजिटिव थॉट जो है अपने दिमाग में लेकर रहे। And all she did was smile and smile and smile. अब यहाँ पे तीन बार स्माइल का यूज किया गया है, तो हर बार इसका जो मीनिंग है वो डिफरेंट है। जो फर्स्ट स्माइल है वो यहाँ पे क्या सिग्निफाई करती है, वो सिग्निफाई करती है ये जो रियलाइजेशन है उनका, ठीक है, ये जो डर है उनका, क्या कि उनकी जो मदर है अब वो ओल्ड हो गई हैं एंड पता नहीं नेक्स्ट टाइम वो उनसे मिल भी पाएंगी या नहीं मिल पाएंगी, will she be there और will she not be there. तो पहली स्माइल जो है वो इस रियलाइजेशन की है। सेकेंड स्माइल जो है वो एक ब्रेव फ्रंट है जो अपनी मदर के सामने रखना चाहती हैं। वो नहीं चाहती कि उनकी मदर को थोड़ा सा भी आइडिया लगे कि वो उस टाइम पे क्या एक्सपीरियंस कर रही हैं, कि उनके मन में क्या चल रहा है। वो अपने आप को ब्रेव दिखाना चाहती हैं अपनी मदर के सामने। तो सेकेंड जो स्माइल है वो रिप्रेजेंट कर रही है द ब्रेव फ्रंट। एंड जो थर्ड स्माइल है, जो वर्ड यूज किया गया है, that is the hope to see her. अब यहाँ पे आयरॉनिकली जब वो ये बात बोलती हैं कि सी यू सून अम्मा, तो कहीं ना कहीं उनको इस बात की श्योरिटी नहीं होती कि वो उनसे मिल पाएंगे, कि देख पाएंगे उनको वापस कि नहीं, लेकिन फिर भी उनके मन में एक होप होता है। She wants, she wants to believe कि नहीं नेक्स्ट टाइम भी मैं अपनी मदर से मिल पाऊंगी, सो what कि वो ओल्ड हो गई हैं, so what she is ageing now. फिर भी उनके मन में ये होप होता है एंड इसी होप के साथ वो इस पोएम को एंड करती हैं। तो अगर हम इस पोएम की बात करें तो ये काफ़ी सिंपल, काफ़ी इजी पोएम है, जहाँ पे पोएट सिर्फ अपनी जो फीलिंग्स हैं उनको एक्सप्रेस करती हैं जब वो अपनी ओल्ड मदर को देखती हैं। जब वो उनको देखती हैं, जो चीज़ वो रियलाइज़ करती हैं, उन सब चीज़ों को यहाँ पे वो डिस्क्राइब करती हैं एंड वो डिस्क्राइब करती हैं अपनी मदर को भी। तो अब अगर हम बात करें इसके लिटरेरी डिवाइसेस की, तो तीन मेन लिटरेरी डिवाइसेस जो यहाँ पे यूज हैं वो है simile, imagery and repetition. Simile हम देखते हैं वो कंपेयर करती हैं अपने मदर को like a dead body, right, like a corpse कहती हैं वो। एंड उसके बाद हम देखते हैं कि लेट विंटर्स मून के साथ भी वो उनको एक तरीके से कंपेयर कर रही हैं। देन अगर हम बात करें इमेजरी की तो हमने देखा किस तरीके से merry children spelling and tree sprinting जो है वो यहाँ पे इमेजरी यूज करी गई है। एंड हम रेपिटेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं smile and smile and smile. तो ये जो लिटरेरी डिवाइसेस हैं वो यूज करे गए हैं इन दिस पोएम। तो ये तो थी आपकी line by line summary of the poem my mother at sixty six by Kamala Das, जहाँ पे हमने मीनिंग देखा, हमने वर्ड मीनिंग्स देखे, हमने इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो ध्यान से देखी। जैसे मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट टाइम कैसे डिस्क्राइब किया है पोएट ने अपनी मदर को एंड सेकंड टाइम कैसे डिस्क्राइब किया है। एंड फिर हमने और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखी जैसे कि इमेजरी जो है वो कैसे यूज़ करी गई है एंड जो पार्टिंग वर्ड्स हैं उनकी क्या सिग्निफिकेंस है। तो आपको इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है क्योंकि आपको पता है जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस आएंगे वो इन्हीं से रिलेटेड आएंगे। ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.